भारत की सेना बनी रन मशीन। kashmir में सेना ने लगाई डबल सेंचुरी। 19 घंटे में ही कर दिया 8 आतंकियों को ढेर। jammu kashmir में सेना का operation all out तेजी पर है और आतंकियों की शामत आई हुई है। साल 2018 में सेना ने ढेर किए गए आतंकियों का आंकड़ा 200 के पार पहुंचाकर अपनी डबल सेंचुरी अभी से पूरी कर ली है। इस साल सेना अब तक 201 आतंकियों का सफाया कर चुकी है। साल 2017 में भी सुरक्षा बलों ने 213 आतंकियों को मौत के दरवाजे तक पहुंचाया था। वहीं साल 2016 में 150 आतंकियों को मार गिराया था। इस लिहाज से इस साल ये ऑपरेशन और भी तेजी से चल रहा है। आतंकियों के सफाई के लिए भारतीय सेना kashmir में अब इजरायली सेना की तकनीक का इस्तेमाल कर रही है। kashmir में आतंकी ज्यादातर रिहायशी इलाकों में छिपते हैं। ऐसे में जिन बिल्डिंग में आतंकी छिपते हैं, भारतीय सेना के जवान उस पर गैस सिलेंडर से तेज आग की बौछार करते हैं। मजबूरन आग से बचने के लिए आतंकियों को बाहर आना ही पड़ता है और जैसे ही वो बाहर निकलते हैं, वहां मुस्तैद हमारे जाबाज उन्हें मार गिराते हैं। फ्लेम बर्नर के इस्तेमाल की वजह से कोई बड़ा नुकसान होने से बच जाता। सेना इन दिनों उन आतंकियों को खास तौर से निशाना बना रही है जो कश्मीरी युवाओं को आतंकवाद की राह पर धकेल रहे हैं। ऐसे कई कमांडर्स का सफाया अब तक किया जा चुका है।